हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है trading fab डॉट इन के ऊपर। आज है नाइन्थ अक्टूबर और आज का हमारा जो स्टॉक होगा बाइंग पोटेंशियल वाला एनालिसिस के लिए वो होगा अशोक लेलैंड लिमिटेड। तो सबसे पहले निफ्टी के चार्ट पर चलते हैं। निफ्टी देखिए आज गिरावट के साथ बंद हुआ। सुबह में जो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी थी रेट में कोई बदलाव नहीं हुआ। उसके बाद मार्केट ऊपर तो चढ़ा लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया और लास्ट में लाल निशान में आके बंद हुआ। तो यहाँ पर जो कल हमने लेवल्स मार्क किए थे आप देख सकते हैं सुबह इजीली अचीव्ड हुए फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट। सुबह जब ये ऊपर जाके नीचे आ रहा था तो सेकंड टारगेट के पास इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की, फर्स्ट टारगेट के पास भी इसने पॉज लिया लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया ये लेवल्स भी और फिर नीचे आकर ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन में फिर एक बार आके क्लोज हुए। तो यहाँ पर जो लेवल्स मार्क किए थे अच्छे से काम करते हुए नज़र आए। अभी कल के लिए क्या intraday लेवल्स हो सकते हैं वो देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार डेली चार्ट को देख लेते हैं। डेली चार्ट को कल अगर आपने वीडियो देखा होगा तो आपको याद होगा कि यहाँ पर हमने ये trend line horizontal trend line को ड्रॉ किया था जो कि around twenty four thousand eight hundred के आसपास था, क्योंकि यहाँ से ही कुछ दिनों पहले स्विंग लो बना के ये निफ्टी बाउंस बैक हुआ था। तो हमें इस बार भी यहाँ से ये बाउंस बैक देखने को मिल रहा है। कल भी ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनी और आज भी यहाँ पर बढ़त देखने को मिली, लेकिन फिर एक बार ये जो हर्डल थे ब्लू लाइन और पिंक लाइन, यहाँ पर ब्लू लाइन ने फिर एक बार यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम किया है। इसके ऊपर पेनेट्रेट तो किया लेकिन नीचे आके इसके क्लोज हुआ है। तो अगर फिर से एक बार twenty four thousand eight hundred को ये पेनेट्रेट करता है और तोड़ता है तो नेक्स्ट सपोर्ट होगा हमारा ये ग्रे लाइन जो कि around twenty four thousand four hundred के आसपास है। और ऊपर जाने के लिए ये ब्लू लाइन और पिंक लाइन को क्लियरली ब्रेक करना होगा, तब हम मान सकते हैं कि कोई भी बाउंस बैक आता है वो अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो सकता है। तो फिलहाल ये सिचुएशन है डेली चार्ट में। अभी चलते हैं सिक्सटी मिनट के चार्ट के ऊपर। सिक्सटी मिनट के चार्ट में आज हमने देखा फिर ये एक बार ऊपर तो गया, लेकिन जो हमने जोन मार्क किया था ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन, इसी जोन के बीच में आके ये क्लोज हुआ है। तो कल के लिए हमारा जो ब्रेकडाउन लेवल होगा ये जस्ट थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा इसके नीचे होगा twenty four nine twenty six, ये हमारा ब्रेकडाउन लेवल होगा। फर्स्ट टारगेट होने का होगा around twenty four nine zero one और सेकेंड टारगेट होगा around twenty four eight seventy three, ये हमारा सेकेंड टारगेट होगा। अगर टुवर्ड्स नॉर्थ की तरफ ये जंप करता है, बाउंस बैक होता है, तो हमारा ब्रेकआउट लेवल होगा twenty five zero twenty three. First target होगा अराउंड twenty five zero forty three और सेकेंड टारगेट होगा around twenty five zero sixty nine, ये हमारा सेकेंड टारगेट होगा। तो ये है निफ्टी के लेवल्स। अभी banknifty पर चलते हैं। banknifty में भी ये आप देख सकते हैं रोलर कोस्टर राइड इसे कहते हैं। जैसे ही आरबीआई का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है वो स्टार्ट हुआ और जैसे ही रेट कट अनाउंस हुए तो रेट कट जो है अनचेंज थे। तो यहाँ पर ब्रेकआउट लेवल ब्रेक हुआ, first target second target easily achieve हुआ और काफ़ी वोलेटाइल सेशन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान देखने को मिला। और उसके बाद निफ्टी फिर एक बार और banknifty दोनों भी टूवर्ड साउथ की तरफ आकर ये क्लोज हुए। तो यहाँ पर जो लेवल्स हमने मार्क किए थे आप देख सकते हैं ब्रेकडाउन लेवल के पास ही सपोर्ट लिया है दो बार इसने और ऊपर सेकेंड टारगेट के आसपास ही ये रेजिस्टेंस लेके नीचे आया है। तो अभी कल के लिए क्या लेवल्स बन सकते हैं banknifty में, इसके लिए हम सिक्सटी मिनट के चार्ट को एनालिसिस करेंगे। ये सिक्सटी मिनट का चार्ट है। अभी कल के लिए हमारा ब्रेकडाउन लेवल जो होगा ये होगा अराउंड फिफ्टी एट ट्वेंटी, ये हमारा ब्रेकडाउन लेवल होगा। फर्स्ट टारगेट बनेगा around fifty seven zero six और सेकंड टारगेट होगा around fifty thousand six one zero, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। और ब्रेकआउट लेवल हमारा बनेगा इस पिंक लाइन के जस्ट ऊपर, यानी around fifty one two thirty. First target होगा fifty one three one six का और सेकंड टारगेट होगा around fifty one four one one का। तो ये है निफ्टी और banknifty के intraday लेवल्स कल के लिए। अभी चलते हैं हमारे स्टॉक के ऊपर जिसमें आज हमें बाइंग पोटेंशियल दिखाई दे रहा है। आज का ये अशोक लेलैंड का चार्ट है। आज की कैंडल ये देखें तो थोड़ी बहुत यहाँ पर ऑलमोस्ट हैमर कैंडल जैसा ये यहाँ पर आज फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। जब भी डाउन ट्रेंड में हैमर के जैसा कैंडल आता है तो ये एक सिग्नल होता है कि भाई यहाँ से बाउंस बैक हो सकता है। तो अभी ये हैमर जो कैंडल बना है ये अगर किस लेवल पे बना है ये अगर हम एनालिसिस करें तो आप देख सकते हैं ये अराउंड टू नाइनटीन ये जो लेवल है इसी के पास ये हैमर कैंडल बना है। इस लेवल को रिस्पेक्ट किया है क्योंकि कुछ दिनों पहले यानी जुलाई के मंथ में इसी लेवल के पास सपोर्ट लेके ये स्विंग लो बना के अच्छा खासा यहाँ से बाउंस बैक हमें देखने को मिला था अशोक लेलैंड में, और इसी लेवल के पास इसने यहाँ पर ये हैमर जैसा कैंडल बना दिया है। और दूसरा पॉइंट यह है कि आर एस आई देखिए अभी ओवरसोल्ड जोन में पहुंच चुका है। अगर ओवरसोल्ड जोन में जब भी ये जाता है और कोई हमें सिग्नल मिलता है बाइंग का, कोई पैटर्न बनता है, तो ये दूसरा पॉइंट यहाँ पर सपोर्टिव पॉइंट है कि यहाँ पर ये बाउंस बैक कर सकता है। और अगर हम तीसरा पॉइंट ये देखें अगर हम यहाँ पर ये रिट्रेसमेंट लेवल निकाले, ये लो और ये हाई को पकड़ के, तो ये जो अपसाइड मोमेंटम आया है इसका पचास परसेंट का लेवल देख सकते हैं यहाँ पर आज अचीव हो चुका है और एग्जैक्ट इसी लेवल पे आज इसने आज का लो बनाया है और हैमर कैंडल भी इसी लेवल से ऊपर आके ये हैमर कैंडल बनते हुए नज़र आ रहा है। तो तीन पॉइंट यहाँ पर ऐसे मिल रहे कि जो सपोर्ट कर रहे हैं कि यहाँ से ये बाउंस बैक हो सकता है, लेकिन बाउंस बैक अप ट्रेंड में कन्वर्ट होना मुश्किल है क्योंकि ऊपर यहाँ पर तीन हर्डल्स है, short term, mid term, long term, तीनों मूविंग एवरेजेस है ऊपर। इनको ब्रेक करके अगर ऊपर जाता है तो ये जो बाउंस बैक होगा ये अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो सकता है, ऐसा हम कह सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है, आप भी चाहिए तो आपके तरफ से यहाँ पर एनालिसिस कर सकते हैं। तो आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। So thank you very much and happy trading.
छोटा सा इंट्रो trading fab के बारे में। trading fab एक ऑथराइज्ड पार्टनर है Discount Brokerage Firms का, जैसे कि zerodha है, upstox है, five paisa है, एंजल ब्रोकिंग है। अगर आप इन चारों में से कोई एक ट्रेडिंग अकाउंट हमारे अंडर ओपन करते हैं तो हमारी जो intraday प्रीमियम चैनल की मेंबरशिप है वो आपको एब्सोल्युटली फ्री में मिल सकती है। तो आपको करना क्या है, सपोज़ आपको zerodha में अकाउंट ओपन करना है तो आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है तो एक वेब पेज ओपन हो जाएगा। आपको आपके डिटेल्स यहाँ पर एंटर करना है, कंटिन्यू करना है तो आगे की ऑनलाइन अकाउंट प्रोसेस शुरू हो जाएगी। एक दिन में अकाउंट ओपन हो सकता है, काफ़ी सेफ है। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी है तो एक दिन में आपका अकाउंट ओपन हो सकता है। अकाउंट ओपन होने के बाद आपको इस नंबर पे कॉल करना है हमें, ताकि आपका क्लाइंट आईडी कंफर्म कर सके।